दोस्तों मैंने एक चीज नोटिस किये कि अगर हम लड़कियां चुप रहें हमारे साथ कुछ भी गलत बहेवियर हो उसे चुप चाप शांती से सह लें कभी किसी को कुछ ना कहें जैसा भी हो रहा है उस तरीके से बस चुप चाप रहते रहें एक तरीके से अपने आपको नम कर दे और किसी भी चीज का कोई भी रिस्पॉंड ना दे हमारे उपीनियन की वैसे भी ज़रूरत कम होती है और हम अपना उपीनियन भी आगे ना रखें बस चुप रहें और जो हो रहा है उसे होने दें और सिर्फ काम करें और काम से काम रखें तब तक हम सभी लड़किया बहुत अच्छी होती है पर अगर हम इसे कुछ लड़किया जैसे कि मैं हूँ हम खुलके बोलने लग जाए बत्तमीज ही नहीं जस्ट बोलना शुरू कर दे या फिर अपनी बात आगे रखना चाहें या अगर हर्ट हुए है तो उस चीज को आगे रखना चाहें तो तुरन कुछ समाज के सुसंसकारी लोग लेबल करने पर आ जाते हैं हम लोगों को कि हम बहुत बत्तमीज हैं या हमें पता नहीं है लोगों से कैसे बात करनी चाहिए तो मैं जानना चाहती हूँ ऐसे लोगों से आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर बॉडी को अगर मारा जाए तो दिखाई देता है पर अगर दिमाग को हर्ट किया जाए एमोशन को हर्ट किया जाए तो वो चीज ना दिखाई नहीं देती है तो क्या आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर हम लड़कियों के साथ हम हर्ट हो रहे हैं तो हम चुप रहे हैं हम कुछ ना बोलें क्या आपके साथ ऐसा हो तो आप चुप रहे पाएंगे अगर आपको कोई एमोशनली हर्ट करे या आपको किसी चीज का